इस समय देवरिया में जो है घटनाएं लगातार हो रही हैं और आज हम बरहज में हैं और बरहज का देईडीहा गांव है और ये दलित बस्ती है और पीछे देख रहे हैं ये साफ साफ आपको दिखाई दे रहा होगा तस्वीरों में पुलिस ने जो है इसको बैरिकेड किया है और ये घटना स्थल है। परसों शाम को जो है गाय दुहने को लेके गाय इस घर के लोग गाय से दूध निकाल रहे थे, बगल की गाय उस गाय के पास आ गई और लड़ाई हो गई उस गाय से और जो है दूध गिर गया। उतने में जो है बगल के इनके दयाद हैं, अपने पट्टीदार लोग हैं और सारे लोग जो है मिलके उस घर पे हमला बोल देते हैं उन लोगों के ऊपर और उनके घर के जो है इनके पिता आते हैं, मैं इनसे बात करूंगा अभी, इनके पिता आते हैं, उसके बाद लाठी डंडे से वो लोग वार करते, ये लोग कह रहे थे कि लाठी भी चलाए और सर पे लगा और वो जो है मौत के घाट उनको जो है उतार दिए लोग छोटी सी बात के लिए। और इनका पहले से ज़मीनी विवाद भी, ये लोग आप कैमरा बता रहे थे कि ज़मीनी विवाद भी पहले से छः महीने से चला रहा है, किसी ज़मीन को लेके आपसी विवाद में जानने की कोशिश कर रहा हूँ, उनकी बेटी है और क्या कुछ घटना हुई और अभी तक क्या इसमें कार्रवाई। क्या नाम है आपका?
ममता देवी।
ममता जी, मैं पिताजी का क्या नाम था?
श्री राम प्यारे प्रसाद।
क्या हुआ था उस दिन घटना के दिन, कुछ बताइए आप।
हमारे पापा काम करके आ रहे थे, हम लोग खेत से आकर मम्मी दूध निकाल रही थी, उसके बाद ये गाय लेकर आ रहे थे और गाय तुरंत छोड़ दी हमारी मम्मी के ऊपर, दोनों गाय कूद गई, अपनी मम्मी को बचाते हमारे पापा को मार दिए यहाँ पे, उनके सर फट गई, उनको हम लोग उनको सब मारे।
हम्म हम्म
उसके बाद हमारे पापा के अभी गिरने के बाद फिर मारना स्टार्ट कर दिया। हमारे बहन को घाव लगी है, छोटी वाली के, हमारे बड़ी वाली बहन को घाव लगी है। उसके बाद हमारे अपने पापा को अस्पताल भेज दिए।
अच्छा, ये उस दिन जो है गाय जो गाय से जो दूध निकालने का काम होता है, गाय से दूध कौन निकाल रहा था?
हमारी मम्मी निकालने जब बैठी, हाँ।
मम्मी निकाल रही थी, तो फिर क्या हुआ उसके बाद निकाल?
वो हमारे मम्मी जैसे बैठी गाय के दूध निकालने तैसे गाय लेकर आ रहा था, उसके बाद छोड़ दिया। उसके बाद हमारे गाय से लड़ गई, हम उसके बाद दोनों गाय हमारी मम्मी के ऊपर कूद गई। हमारी मम्मी को बचाते समय हमारे पापा पर हमला कर दिए लोग।
अच्छा, ये आपके पापा पर किस तरीके से हमला किए थे और कितने लोग थे कि इतना मारे कि वो जो है उनकी मौत हो गई?
हमारे पापा अभी लैट्रिन करके जैसे वहाँ पर बैठ खड़े हुए थे, उसके बाद हमारे पापा के इनके राम तपेश्वर और मनीष दोनों हमले कर दिए हमारे मम्मी पर। जब अपने पापा को बचाने तो हमारी मम्मी के सोनमती और प्रियंका दोनों मिलके मारने स्टार्ट कर दिए। उसके बाद कन्हैया भरत दोनों थे वहाँ पे।
किस चीज़ से मार रहे थे उस समय?
वो उस समय डंडे से मार रहे थे, वो मतलब बांस के था उसी से मार रहे थे।
तो आपके घर किसको किसको चोट लगी? आप तो पिताजी नहीं रहे थे, और किस किस किसको किसको आपके घर चोट लगी है?
हमारे छोटी वाली बहन के हाथ क्रैक हो गई, हमारी बड़ी वाली बहन का हाथ चोट लगी, हमारी मम्मी के पैर में चोट लगी है, उसका हमारे पापा का देहांत हो गया।
हम्म तो अभी इलाज चल रहा है मम्मी बहन उनका, अभी क्या हालत है मम्मी बहन?
हाँ, हमारी मम्मी पापा दो, हमारी मम्मी के और हमारी बहन के इलाज चला है, उसके बाद यहाँ पर थाने पर हुए हैं अभी।
तो अभी क्या हालात है मम्मी और बहन का, सिस्टर का?
अभी सही है।
ठीक है अभी ना? तो क्या कह रही हैं, ऐसी घटना हुई है तो सरकार से क्या मांग रही हैं आप? कुछ कह रहे हैं सरकार से, योगी जी की सरकार है और जो है कार्रवाई तुरंत हो रही है, तो पुलिस का जो है यहाँ पे रहना हो रहा है और कार्रवाई क्या हो रही है और योगी जी से क्या मांग रही हैं? कुछ मांगेंगी आप अपने पिता के जो है न्याय के लिए?
हमारे पिता के लिए उनको लिए सज़ा दिया जाएगा, जितने साल वो सज़ा मिलेगा वो हमारे पापा को, तो हमारे पापा आएंगे नहीं, बस उसको सज़ा दिया जाएगा।
हम्म हम्म अभी क्या था इन लोगों से कुछ आपका ज़मीनी विवाद भी आप लोगों का चलता था?
हाँ, ज़मीनी विवाह मतलब ज़मीन के बारे में चल रहा था, ज़मीन के बारे में हमको तो नहीं पता, फिर हमारी मम्मी थी उस ज़मीन के बारे में तो मतलब ज़मीन के कागज़ पर हमारे पापा का नाम नहीं चढ़ाए थे, क्योंकि हमारे पापा इकलौता बेटा थे, उनके उनके पापा जब उनके पापा सात साल के हमारे पापा थे, उनके सब पापा मर गए थे, तो हमारे दादी कैसे उनको पोसे, उसके पाले, उसके बाद ज़मीन के बारे में चक्कर चलना स्टार्ट कर दिए।
हम्म। ये ज़मीन का विवाद कितना दिन से चल रहा था?
अरे अब बहुत ज़्यादा जब हमें पता चला कि ज़मीन का कागज़ निकला तो ज़मीन बोले कि हमारे पापा का नाम नहीं है उसमें, उस ज़मीन के बाद स्टार्ट कर दिए झगड़ा स्टार्टिंग।
एक दिन उस दिन अभी हमसे कुछ लोग मिले हैं, बता रहे थे कि आपके उस दिन पापा घायल थे। ये थोड़ा सा दरवाज़ा दिखाइए, ये दरवाज़ा है और इस दरवाजे से जो है आपके पापा की घायल स्थिति थी और उस समय इस रोड से वो लोग नहीं जाने, ऐसा कुछ है क्या? क्या मामला था?
हम जब हमारे पापा घायल हुए थे इस रोड से लेकर हमारा भाई जा रहा था तो जाने नहीं दे रहे, डंडे भाजना स्टार्ट कर दिए। हमारा भाई उस रास्ते से निकल कर गया उसको।
तो फिर ये लोग इस रास्ते से नहीं जाने दीजिए दिए, वो लोग आपके पिताजी घायल थे, तो फिर आप लोग कैसे उनको ले गए, किस रास्ते? इधर तो खेत दिखाई दे रहा है, तो कैसे?
खेत नहीं, इस इस रास्ते से खेत दिखाई दे रहा है, बस थोड़ा सा पतला सा रोड है, आगे जाकर रोड निकला है, खरंजा निकला है, उस खरंजा से लेकर गया हमारा भाई।
हाँ, मतलब आप लोग टांग के ले गए उनको उठा के।
हाँ टांग हाँ टांग कर लेकर गए थे, यहाँ से गाड़ी से, वहाँ से टांग कर, यहाँ से टांगे, वहाँ से गाड़ी से लेकर गए।
अभी क्या स्थिति है इस गांव की?
अभी तो बहुत ही स्थिति ख़राब चल रही है गांव की, अभी रोडें सही नहीं निकली, कहीं कहाँ से बंद है, कहीं कहीं से बंद है।
अभी अभी जो है आप लोगों को किसी बात को लेकर डर है? ये लोग तो अभी चूंकि जेल जा चुके हैं और इस समय जो माहौल है अभी पुलिस बैरिकेड है, पुलिस की ड्यूटी भी है यहाँ पे रह रही है, रात दिन अभी रहेगी पुलिस सुरक्षा के लिए, आप लोगों की कोई दिक्कत ना हो। तो अभी आगे क्या कह रही हैं आप? आगे अभी किसी से डर है, कोई बात है तो बताइए।
अभी किसी का डर नहीं, हमारे पास नंबर है, जब भी हमें कुछ दिक्कत होगी मैं फ़ोन करके बातें कर लेंगे। पुलिस यहाँ पे आते जाते रहती है।
पुलिस सहयोग कर रही है ना?
हाँ, यहाँ पर सहयोग कर रही है, क्योंकि रात भर नाइट में उनको ड्यूटी थी, दिन में ड्यूटी थी, फिर शाम को नाइट में ड्यूटी लगेगी। यहाँ पर पुलिस हमेशा आती जाती रहती है।
योगी जी से कुछ लास्ट में कहना चाहेंगे अपने पिताजी के लिए?
हमारे पिता के लिए तो हमारे पिता तो नहीं आएंगे, पर उनको सज़ा दिया जाएगा।
सजा की मांग कर रहे हैं।
हाँ, हम सज़ा का मांग कर रहे हैं।
सज़ा में अब आपके घर की आर्थिक स्थिति भी इनके घर की ठीक नहीं है। इनके पापा मजदूर थे, मजदूरी करते थे और इनका जो है अभी एक दो ठो आवास है, वो आवास मिला हुआ है। इनके घर की स्थिति जान सकते हैं, इनके पास खेत नहीं है। तो अब आपके घर का जो है खर्चा कैसे चलेगा और जो है बच्चे हैं उनकी शादी करनी है, बहन है आपकी, भाई है, तो घर का जो है खर्चा अब आ, किस तरीके से चलेगा, उसके बारे में कुछ कहेंगी सरकार से?
हमारे पापा काम करते थे, हमारे पांच बच्चे थे, उन लोग को जिला मतलब कैसे खिलाते पिलाते थे। हमारे पापा का तो छीन लिए, अब अब हम लोग कैसे जिएंगे हम खुद के नहीं पता। हमारे भाई दो हैं, अब देख रहे हैं भाई को क्या हालत है।
बिल्कुल, ये जो है इनके घर की स्थिति है।
और सरकार को जो है कुछ आर्थिक मदद करनी चाहिए। ये दलित परिवार है और ये बेहद गरीब है, इन लोगों के पास ज़मीनें नहीं हैं, जानवर रख के और थोड़ा सा खेती दूसरे का लेके बटाई उटाई करके ये लोग जो है जीते हैं। घर का घर का मुखिया इस समय जो है नहीं रहा इस दुनिया में। इस घटना को क्या कहेंगे? देवरिया इस समय जो है जल रहा है और लगातार देवरिया में छोटी छोटी बातों को लेके जो है अगले 10 से 12 दिन के अंदर पाँच पाँच छः छः मर्डर जो है यहाँ हो गया। मामूली विवाद के लिए जो है इस तरीके की घटनाएं होती रही हैं। क्या कहेंगे देवरिया को और इस घटना को क्या कहेंगे, इस बरहज की घटना को? आप अपनी प्रतिक्रिया और इस परिवार के लिए दो शब्द जरूर लिखिएगा, कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दर्ज करिएगा। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।